Amrood के फ़वाइद और Amrood पर नमक मिर्च लगाकर क्यों खाना चाहिए? जानिए खट्टे मीठे Amrood खाने के पांच ऐसे फ़ायदे जो शायद ही आपको मालूम हो। अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome back to my YouTube channel Healthy Tips Diary. Viewers, Amrood एक ऐसा फल है जो इंतहाई मुफीद है। Amrood के दरख्त पूरी दुनिया में पाए जाते हैं और वो आम तौर पर गहरे सब्ज़ पत्तों के साथ छोटे होते हैं। अगरचा इन दरख्तों की साख्त मुख्तलिफ हो सकती है, लेकिन फल वही रहता है। Amrood की मुख्तलिफ़ इकसाम हैं, जिनमें हमारे मुल्क में पीले रंग के Amrood सबसे ज़्यादा पाए जाते हैं। ताहम सुर्ख फूलों और सुर्ख गूदे के साथ Amrood की एक मुनफरिद किस्म है, जो अक्सर Amrood चाट की तैयारी में इस्तेमाल होती है, जो बच्चों में एक मकबूल डिश है। पेचिस की दवा बनाने में इस्तेमाल। Amrood की पत्ती और टहनियाँ पेचिस की दवा बनाने में इस्तेमाल होती है। Amrood के पत्तों से के और साल में आराम आता है। कच्चा Amrood खाने से कब्ज़ की शिकायत हो सकती है, लेकिन पका हुआ Amrood दरअसल कब्ज़ और बवासीर के लिए मुफीद है। Amrood का तवील अरसे तक इस्तेमाल करने से दायमी कब्ज़ से भी निजात मिल सकती है। Amrood के बीज पेट के कीड़ों को ख़त्म करने में कारआमद है। ये एक ऐसे कीड़े वाले बीजों के लिए तजवीज़ करदा खुराक है। मैदे को ताकत देता है। Amrood मैदे को ताकत देता है और भूख बढ़ाता है। कम भूख वाले लोगों के लिए नमक और काली मिर्च छिड़क कर Amrood खाने से इसको बढ़ाने में मदद मिल सकती है। Amrood गैस को कम करने और मैदे को सेहतमंद रखने में अपनी तासीर के लिए भी जाना जाता है। कच्चे Amrood को हल्के से भून कर नमक और काली मिर्च के साथ खाने से ना सिर्फ जायका बढ़ता है, बल्कि बलगम को निकालने और खांसी को दूर करने में भी मदद मिलती है। दिल को ताकत देता है। रोज़ाना एक Amrood खाने से दिल की बीमारी नहीं होती और दर हकीकत इससे दिल मजबूत होता है। मतली को दूर करने के लिए Amrood मतली को दूर करने के लिए भी फ़ायदेमंद है, ख़ास तौर पर जब इसे नमक के साथ खाया जाए। हाई ब्लड प्रेशर को मामूल पर लाने में मददगार। मुताला से पता चलता है कि रोज़ाना एक Amrood खाने से हाई ब्लड प्रेशर को मामूल पर लाने में मदद मिल सकती है। Amrood एक आला दर्जा का फल है और Amrood का दरख्त साल में दो बार फल देता है। ये विटामिन ए और सी के साथ साथ कैल्शियम, फास्फोरस और आयरन से भरपूर होता है। मजमूई तौर पर Amrood एक ग़िज़ाइत से भरपूर और सेहत बख्श फल है।
Amrood पर नमक मिर्च लगाकर क्यों खाना चाहिए? जानिए खट्टे मीठे Amrood खाने के पांच ऐसे फ़वाइद जो शायद ही आपको मालूम हो। मौसम बदलते ही मुख्तलिफ़ इकसाम के फल अपनी बहार दिखाने लगते हैं। ऐसे में मुनफ़रिद ज़ायके वाला Amrood भी मार्केट में छा चुका है। Amrood कच्चे हो या पक्के, दोनों तरह के मार्केट में मौजूद होते हैं। इसलिए लोग इस पर नमक मिर्च लगा कर खाते हैं ताकि अगर जायका खट्टा भी हो तो ज़्यादा महसूस ना हो। चुनांचे हम इस वीडियो में Amrood पर नमक मिर्च लगाकर खाने के चंद अनोखे फ़ायदे भी बताएंगे। Amrood विटामिन सी, ग़िज़ाई रेशा और मुख्तलिफ़ ज़रूरी ग़िज़ाई अज्जा का भरपूर ज़रिया है। नमक और मिर्च का इजाफ़ा इन ग़िज़ाई अज्जा में इजाफ़ा करता है। लिहाजा अगर आप भी Amrood में मौजूद विटामिन और मादनियात में इजाफ़ा करना चाहते हैं तो नमक और मिर्च छिड़क कर खाएं। नमक और मिर्च के साथ Amrood का इम्तज़ाज आपकी भूख को तेज़ कर सकता है। ये दिन के वक्त खाने से भूख खुल जाती है, इससे जायका मज़ीद हो जाता है, इससे गले की तकलीफ़ नहीं होती। नमक और मिर्च लगाकर खाने से Amrood हाज़मे के लिए भी बेहतरीन हो जाता है। ये कब्ज़ कशा भी है। फ़ाइबर की मौजूदगी की वजह से अगर आप नमक मिर्च लगाकर Amrood ज़्यादा भी खा लें तो ये वज़न ज़्यादा नहीं होने देता बल्कि कम कर देता है। सो व्यूअर्स, ये थी पांच ऐसे अनोखे फ़ायदे जो कि Amrood पर नमक मिर्च लगाकर मिलते हैं। तो आप भी इससे फ़ायदा उठाइए। और अगर आप सबको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ एक लाइक कर दें। आप सबसे रिक्वेस्ट है, जिसने भी अब तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें एंड बेल आइकन प्रेस करना मत भूलना ताकि न्यू आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे। सो व्यूअर्स, फिर मिलते हैं न्यू वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।